गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी को mvgenius चैनल पर स्वागत है। मैं मुकेश कुमार आज आप लोगों के सामने एक टॉपिक लेकर के आए हैं जिसका नाम है female reproductive system. How do organism reproduce chapter का एक टॉपिक लिया गया है, उस टॉपिक का नाम ही है female reproductive system. इस टॉपिक के अंतर्गत हम लोग कई सारा पॉइंट्स, कई सारा सब टॉपिक्स को पढ़ेंगे। उसके बारे में पहले आप लोगों को आइडेंटिफाई करवा देते हैं। पहला जो हम लोग पढ़ेंगे कि महिलाओं के द्वारा जो बेबी का बर्थ किया जाता है, बेबी का जन्म दिया जाता है, उनमें से कौन-कौन से अंग पार्टिसिपेट करते हैं उस बेबी को बर्थ करने में, उसके बारे में समझेंगे। दूसरा हम लोग पढ़ेंगे तो मेंस्ट्रुएशन साइकिल किस वजह से होता है, उसको भी हम संक्षिप्त में आज डिस्कस करेंगे। तीसरा पॉइंट मेरा रहेगा कि कभी-कभी महिलाएं जो है सो बेबी को जन्म देने के लिए या बेबी को बर्थ देने के लिए एबल नहीं होती है, तो वैसे क्या कंडीशन है, महिलाओं के अंदर वैसी कौन सी बीमारियां होती है या कौन सी प्रॉब्लम्स होती है जिसकी वजह से वह बेबी को बर्थ करने के एबल नहीं हो पाती है, वह बेबी को बर्थ नहीं दे पाती है, वो भी हम समझेंगे। और मेरा नेक्स्ट पॉइंट रहेगा कि ये तो ज़रूरी थोड़ी नहीं कि यदि किसी को बेबी नहीं हो रहा है तो सिर्फ महिलाओं का ही कोई प्रॉब्लम हो, सिर्फ फीमेल का ही प्रॉब्लम हो, उसमें मेल का भी प्रॉब्लम होता है। तो मेल का क्या-क्या प्रॉब्लम होता है या पुरुषों में क्या-क्या प्रॉब्लम होता है जिसकी वजह से बच्चे जन्म नहीं ले पाते हैं या बच्चे को एक माँ बच्चे को जन्म नहीं दे पाती है, उसको भी हम इस वीडियो के लेक्चर में पढ़ेंगे। इसके अलावा भी कई सारे टॉपिक्स पढ़ेंगे, जैसे कि सेक्सुअल कांटेक्ट। सेक्सुअल कांटेक्ट आने के बाद महिलाओं में ऐसी कौन-कौन सी बीमारियां हो जाती है, कौन-कौन से बीमारियों का शिकार होना पड़ता है, उन सभी चीज़ों के बारे में भी पढ़ेंगे। इसके अलावा भी पढ़ेंगे कि सेक्सुअल कांटेक्ट में आने के बाद महिलाएं में जो बीमारियां होती है उससे हम बच कैसे सकते हैं, कौन से मेथड को हम अपनाएंगे जिससे हम बच सकते हैं, तो वो भी हम पढ़ेंगे। और मेरा लास्ट टॉपिक रहेगा, मेरा लास्ट टॉपिक रहेगा कि कभी-कभी ये होता है कि किसी का मैरिज हो जाता है, किसी महिला पुरुष का, किसी लड़का लड़की का मैरिज हो जाता है, तो मैरिज के बाद वह बच्चे का प्लानिंग पाँच साल, छः साल, फाइव ईयर, सिक्स ईयर के बाद करता है। तो क्या ऐसा पॉसिबल है कि शादी होने के पाँच साल या छः साल, फाइव ईयर, सिक्स ईयर कोई मेल या फीमेल, कोई लड़का और लड़की, कोई गर्ल या बॉय एक साथ रहने के बाद बिना सेक्सुअल कांटेक्ट में रहे बिना रह सकता है? क्या ऐसा पॉसिबल है? ऐसा पॉसिबल नहीं है। बहुत रेयर केस में मिलेगा कि कोई लड़का या कोई लड़की सेक्सुअल कांटेक्ट के बिना रह जाए।
तो ऐसे कौन सा मेथड वही अपना अपनाता है? हम जानते हैं कि सेक्सुअल कांटेक्ट में आने के बाद क्या होता है, प्रेगनेंसी कंटेंस होता है, लेकिन ऐसे कौन सा मेथड वह अपनाता है, ऐसी कौन सी मेथड है जिसको हम अपना करके अपने बेबी का प्लानिंग जो है five year, six year, seven year बाद कर सकते हैं। तो उन सभी सारी टॉपिक्स को हम आज डिटेल से समझेंगे। <clears throat> यह टॉपिक जो है सो पूरा डिटेल से समझाया जाएगा, इसलिए कुछ क्षण के लिए जब तक यह लेक्चर चलेगा अपना शर्म और झिझक का पर्दा दूर कर दीजिएगा और इस टॉपिक पर फोकस कीजिएगा, क्योंकि बहुत ऐसी चीज़ इस टॉपिक में, इस वीडियो में सीखने को मिलेगा जो हमारे लाइफ से रिलेटेड होगा और एग्जाम से भी रिलेटेड होगा, और लाइफ के लिए यह तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इसको ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए हम अब स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला चीज <clears throat> गैमिट पुरुषों में पाया जाता है उसे मेल गैमिट कहते हैं, और महिलाओं में जो पाया जाता है उसे फीमेल गैमिट कहते हैं। तो पुरुषों में कौन सा गैमिट पाया जाता है? तो पुरुषों में जो मेल गैमिट पाया जाता है, क्या मेल गैमिट, उसको हम लोग स्पर्म कहते हैं। क्या कहते हैं? तो स्पर्म कहते हैं। और महिलाओं में जो फीमेल गैमिट पाया जाता है उसको हम लोग ओवा कहते हैं। फीमेल गैमिट को हम लोग क्या कहते हैं? फीमेल गैमिट को हम लोग ओवम कहते हैं, ओवम। तो इस लेक्चर में जो भी यह टॉपिक है इसी स्पर्म और इसी ओवा से रिलेटेड है। इसी स्पर्म और इसी ओवा का पूरा वीडियो में गेम चलता है और इसी स्पर्म का रोल हम लोग देखेंगे और इसी ओवा का रोल देखेंगे कि कैसे एक स्पर्म और एक ओवा मिल करके एक बेबी का निर्माण कर देता है। ऐसा बेबी जिसकी इमेजिन नहीं कर सकते हैं, यही स्पर्म, एक छोटा सा स्पर्म जिसको नंगी आंखों से नहीं देख सकते हम, एक छोटा सा ओवम जिसको नंगी आंखों से नहीं देख सकते, वैसा स्पर्म और ओवम मिल करके एक बेबी का निर्माण कर देता है। सोचने वाली बात है कि ऐसा ऐसा इंसिडेंट हमारे शरीर के अंदर होता है और हम लोगों को मालूम नहीं होती है। तो देखिए female reproductive system में यही होता है कि जब फीमेल को, जब वोमेन को बच्चे चाहिए तो बच्चे चाहने के लिए उसे स्पर्म की जरूरत पड़ती है। किसकी? तो स्पर्म की जरूरत पड़ती है। अब क्या होता है कि सेक्सुअल कांटेक्ट के माध्यम से जब सेक्सुअल कांटेक्ट होता है, कॉपुलेशन का एक्शन होता है, तो पुरुषों से, किससे? पुरुषों से स्पर्म निकलता है और वो स्पर्म इस वेजाइना के रास्ते, जो वेजाइना जिसको हिंदी में योनि कहते हैं, इस वेजाइना के रास्ते इस सर्विक्स में पहुंचता है। कहाँ? सर्विक्स में।
और सर्विक्स से होते हुए यह स्पर्म कहाँ पहुंच जाता है? तो uterus में पहुंच जाता है। और इस uterus से फिर यह स्पर्म कहाँ पहुंचता है? तो Fallopian ट्यूब में पहुंच जाता है। अब बात रही कि स्पर्म कैसा होता है। स्पर्म का इमेजिन, जब उसका इमेज हम लोग समझ लेंगे, देख लेंगे, तो उसके बारे में समझना हम लोगों के लिए बहुत ईजी हो जाएगा। तो देखिए स्पर्म का इमेज है, कैसा स्पर्म है। देखिए पीछे जो है वो टेल के समान है, ऊपर जो है सो मुंह उसका कैसा है सो, और माउथ उसका, और पीछे जो है सो टेल है। तो स्पर्म का ये इमेज है। यही स्पर्म पुरुषों के द्वारा निकलता है, पुरुषों के पेनिस के माध्यम से निकलता है और वह वेजाइना में स्थापित हो जाता है। वेजाइना में इंटर करने के बाद वह सर्विक्स में पहुंचता है स्पर्म, और सर्विक्स से होते हुए uterus में पहुंचता है, और uterus से होते हुए कहाँ पहुंचता है? तो Fallopian ट्यूब में पहुंचता है। और इधर कहाँ? इधर Fallopian ट्यूब में इसकी प्रेमिका कौन? इसकी प्रेमिका ओवम, एक ओवम निकलती है और इसकी प्रेमिका यहाँ पर इसका वेट कर रहा होता है। किसका? ये स्पर्म का। स्पर्म का इसकी प्रेमिका अपने प्रेमी स्पर्म का वेट कर रहा होता है। कौन? तो ओवम वेट कर रही होती है। और जब प्रेमी और प्रेमिका एक पार्क में मिलता है, कहाँ? एक पार्क में मिलता है, तो उस पार्क का जगह का नाम ही है Fallopian ट्यूब। क्या नाम है? तो Fallopian ट्यूब। जब एक प्रेमी और एक प्रेमिका मिलता है तब मिल करके एक जायगोट का निर्माण कर देता है। किसका? तो जायगोट का निर्माण कर देता है। और यह जायगोट, यह जायगोट देखिए किस तरह मिलता है। सो यह हो गया ओवम, ओवम है प्रेमिका, और यह हो गया स्पर्म। क्या है? स्पर्म। जब ये स्पर्म इधर से होते हुए Fallopian ट्यूब पार्क में पहुंचता है तो पहुंचते पहुंचते क्या होता है? इस ओवम से मिल जाता है, इस ओवम से। और यह ओवम इस स्पर्म से मिलने के बाद ओवम और स्पर्म मिल करके एक जायगोट बना देता है। क्या बना देता है? जायगोट। यह जायगोट देखिए, जायगोट का इमेज, उसी जायगोट को देखो, एक क्या है? स्पर्म है नीचे वाला, और ऊपर वाला क्या है? ओवम है। स्पर्म और ओवम मिल करके क्या बन रहा है? तो जायगोट बन रहा है, बन रहा है ना जायगोट। और वही जायगोट बन करके जब जायगोट यहाँ कंप्लीट हो जाता है तब जायगोट फिर कहाँ क्या किया जाता है इसको? तो uterus में इसको यहाँ स्थापित कर दिया जाता है। कहाँ? तो uterus में। ये uterus रहा।
कभी भूल के भी पेट मत बोल देना। लोग बोलते हैं कि बेबी का निर्माण कहाँ होता है, बेबी पलता कहाँ है, तो पेट में। पेट में बेबी नहीं पलता है। बेबी कहाँ पलता है? तो uterus में, जिसको हम लोग हिंदी में गर्भाशय कहते हैं। ये हमारा ऊपर जो है उसको पेट स्टोमक कहते हैं, और उसके नीचे यहाँ का जो पोर्शन होता है इसको हम लोग कहते हैं uterus. इसी uterus में बेबी पलता है। और ये जो बेबी है, क्या है बेबी, इस uterus से स्थापित हो जाता है। और इस बेबी से, यह बेबी जो है एक संरचना, एक क्या स्ट्रक्चर जिसको हम लोग प्लेसेंटा कहते हैं, इस प्लेसेंटा से कनेक्टेड हो जाता है यह बेबी। किससे? प्लेसेंटा से। देखो फिगर में यह हुआ uterus. Uterus में देखो एक बेबी, कितना खूबसूरत बेबी, तुम क्यूट सा बेबी लग रहा है, कितना क्यूट सा है बेबी। और उसमें देखो जो रेड कलर का जो दिख रहा है, कौन रेड कलर का, वही प्लेसेंटा है। और वो रेड कलर का प्लेसेंटा हमारे नाभिक से जुड़ा होता है। किससे? तो जो रस्सी के समान दिख रहा है वो क्या है? तो नाभिक है। तो बेबी जब यहाँ आएगा जायगोट, तो ये धीरे धीरे डेवलप होता है। क्या होता है? धीरे धीरे डेवलप होगा। तो जानते हैं कि मेल गैमेट यानी sperm plus ova, ovum, sperm plus ovum जब मिलता है तो क्या बनता है? जायगोट बनता है। जायगोट बनता है। यहाँ जायगोट आकर के स्थापित हो गया। और जब यह जायगोट धीरे धीरे डेवलप होते जाता है, क्या होते जाता है? धीरे धीरे डेवलप। तो जो ही इस एम्ब्रियो में, इस uterus में डेवलप होते जाता है, तो इसका एक नाम दे दिया जाता है जिसको एम्ब्रियो कहते हैं, हिंदी में जिसको भ्रूण कहते हैं। तो जब बेबी को uterus में स्थापित कर दिया जाता है तो इसका नाम ही एम्ब्रियो पड़ जाता है, भ्रूण। तो इस जायगोट से क्या बन जाएगा? तो एम्ब्रियो बन जाएगा। क्या बन जाएगा? तो एम्ब्रियो। और इसी एम्ब्रियो में बेबी डेवलप होता है। और एम्ब्रियो भ्रूण तब तक रहता है वह जब तक पृथ्वी पर नहीं आ जाता। जो ही पृथ्वी पर, जो ही धरती माँ पर इस बेबी का जन्म होता है, उसका नाम ही बेबी पड़ जाता है। क्या पड़ जाता है? तो बेबी पड़ जाता है। अब बात रही कि बेबी यहाँ स्थापित है तो खाने के लिए तो कुछ चाहिए भाई, हम लोग खाते हैं कि नहीं? तो इसको भी तो भोजन चाहिए, ये भी तो एक तरह का जान ही है, जान है ना, एक तरह का बच्चा है ना, तो इसको भी खाने के लिए कुछ चाहिए। अभी खाना कहाँ से ढूंढेगा? ये बाहर निकल के थोड़े ना जाएगा खेत खलिहान में और वहाँ से खाना बना करके खाएगा। इसको भी तो खाना के लिए अंदरे में इसको पौष्टिक मिलना चाहिए, मिलना चाहिए ना। तब ये भोजन कहाँ से प्राप्त करता है? तो माँ के ब्लड से।
किससे? तो माँ के ब्लड से। जो माँ खाती है प्रेगनेंसी के दौरान, जो माँ खाती है उसी खाने से उसे न्यूट्रिशन मिलता है, उसे पोषण मिलता है, और वह पोषण माँ के ब्लड में इन्वॉल्व होता है, माँ के ब्लड में इन्वॉल्व होता है और उसी ब्लड से यह खाना खाता है। कौन? इसे भोजन मिलता है। अब ब्लड तो यहाँ थोड़े ना चल जाएगा, ब्लड जाएगा, देखिए उसमें ब्लड जाएगा नहीं। तो इसीलिए भगवान ने एक स्ट्रक्चर बना दिया, प्लेसेंटा। क्या बना दिया? तो प्लेसेंटा जो रेड कलर का दिख रहा है उसको हम लोग प्लेसेंटा कहते हैं। और उसी प्लेसेंटा से या भोज या बच्चा जो है माँ के शरीर से, माँ के बॉडी से ब्लड को खींचता है, न्यूट्रिशन को, भोजन को प्राप्त करता है। कौन? तो ये बेबी भोजन को प्राप्त करता है वहां से और अपना पेट को भरता है। अब बात रही कि कोई खाना खाता है, हम लोग खाना खाते हैं तो पेट में ही न रख देते हैं, न पेट में ही रखते हैं का? रखते हैं का? नहीं ना रखते हैं। तो उसको क्या करना पड़ता है? वेस्ट मटेरियल के रूप में बाहर निकालना पड़ता है, निकालना पड़ता है ना। तो हम लोगों का वेस्ट मटेरियल जो है उसको निकालने के लिए एक स्पेशल ऑर्गन बना होता है एनस। तो इसका वेस्ट मटेरियल कैसे निकलेगा भाई? इसका तो डेवलप नहीं हुआ है एनस तेनस का, तो इसका वेस्ट मटेरियल कैसे निकलेगा? तो यही प्लेसेंटा, जो प्लेसेंटा दिख रहा है, जिस तरफ से खाना खाता था, जिस ऑर्गन से यह खाना भोजन लेता था, उसी माध्यम से यह अपना वेस्ट मटेरियल को छोड़ता है। एक ऐसा अजीब चीज है, जिधर से खाना खा रहा है उधर से ही यह खाने को बाहर निकाल रहा है, तो उसको हम लोग प्लेसेंटा कहते हैं। और प्लेसेंटा से ही यह क्या करता है? भोजन भी लेता है, और जो अपशिष्ट पदार्थ है, जो भी गंदा पदार्थ बच जाता है पाचन के बाद, उसको उसी प्लेसेंटा के द्वारा छोड़ता है। अब बात रही कि बच्चे जब होते हैं, कोई जीव होते हैं, तो वह तो श्वसन करता है, श्वास तो लेता है, उसे ऑक्सीजन की जरूरत तो पड़ेगी ही। तो इस बच्चे को ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगा? तो इसको भी ऑक्सीजन मिलता है तो वही प्लेसेंटा से। That means हम कह सकते हैं खाने वाला, निकालने वाला और लेने वाला, वायु को लेने वाला, सब काम जो करता है, जितना भी एक्शन करता है, सब यही प्लेसेंटा करता है। और प्लेसेंटा के माध्यम से ही यह भोजन लेता है, अपना वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालता है और श्वसन को भी लेता है। किससे? तो यही प्लेसेंटा से। बच्चे कौन? तो बच्चे जो बेबी पल रहा होता है गर्भ में, वही बच्चे। अब देखो एक फैक्ट क्या है, जब बेबी, जब यह जायगोट एम्ब्रियो भ्रूण में बेबी पल रहा होता है तो छः से छः सप्ताह में, कितना? सिक्स सप्ताह, सिक्स वीक में जब बेबी पल रहा होता है और तब जब सिक्स मंथ का होता, सिक्स वीक्स का होता है, छः वीक यानी सिक्स वीक्स यानी कह सकते हैं वन पॉइंट फाइव मंथ, डेढ़ महीने का जब होता है यह बेबी, तो सबसे पहले हम लोग को जब बच्चा हो जाता है, कोई प्रेगनेंसी होती है, तो सबसे पहले कैसे पता चलता है कि उसका मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो है स्टार्ट होता है। लेकिन एक महीना जब वह प्रेगनेंसी कंटेंस कर लेती है वह औरत, तब उसका मेंस्ट्रुएशन साइकिल रुक जाता है। जब मेंस्ट्रुएशन साइकिल रुक जाता है तो जायगोट यहाँ आकर के स्थापित हो जाता है, यहाँ बेबी का निर्माण होने लगता है। तो जब यह बेबी छः से सात सप्ताह की होती है, यानी पाँच चार, चार सप्ताह की भी हो सकती है, पाँच भी हो सकती है, छः भी सात भी, तो छः से सात सप्ताह की जब यह बेबी होती है, छः सप्ताह की, तब इसका सबसे पहला ऑर्गन, सबसे पहला यंग जो है डेवलप होता है, जिसको हम लोग दिल कहते हैं। क्या कहते हैं? दिल, जिसके इसी दिल पर पूरा दुनिया फिदा है, है ना। तो वही दिल सबसे पहले बच्चों का जो डेवलप होता है उसको हम लोग दिल कहते हैं। और जब बच्चों में जब डेढ़ महीना का हो जाता है तब दिल धड़कता है, और जो ही दिल धड़कता है उस बच्चे का, त्यों ही उस औरत का वॉमिटिंग आने लगता है। क्या वॉमिटिंग जैसा होने लगता है। और झूठ में जब वॉमिटिंग जैसा करने जाती है तब उसके घर में कहती है, घर में जो सास ससुर होते हैं बोलते हैं खुशखबरी कि बहू जी कौन सा खुशखबरी है, तो वही कि पकड़ा जाती है चोरी। तो वो चोरी छुप के भागती है वह औरत, सोचती है कि हम तो पकड़ा गए हैं। अर्थात वह जो वॉमिटिंग है वह क्या डिनोट कर रहा है, उससे हमको क्या पता चल रहा है कि वह औरत जो है प्रेग्नेंट हो गई, हो गई ना। तो जब डेढ़ महीने का बच्चा होता है तब औरतों में वॉमिटिंग जैसा आता है, और वह वॉमिटिंग जैसा जब दिखावा करता है तो उसके घर में लोग खुश हो जाते हैं और बोलते हैं आज खुशखबरी है, और गोद भराई पूरा होने लगता है, पार्टी वगैरह इसी गोद भराई का। तो बेबी का, बच्चे का सबसे पहला ऑर्गन जो डेवलप होता है वह क्या होता है? तो दिल, धड़कन, हृदय, हार्ट। ये समझ में आ गया। अब बात रही कि ये जो है डॉक्टर कैसे पता करता है कि ये बेबी लड़की है कि लड़का है, चेक कराने के लिए जाता है, उसका टेस्ट कराता है कि बॉय है कि गर्ल है, तो कैसे लड़का लोग पता करता है, और वो डॉक्टर लोग, लड़का नहीं, डॉक्टर कैसे पता करते हैं उसके। तो डॉक्टर वह क्या करता है कि यहाँ से इस भेजाना के रास्ते सर्विक्स से होते हुए जो बेबी पल रहा है, यहाँ से लिक्विड जो होता है यहाँ ना, एमनियोटिक लिक्विड, इस लिक्विड को निकाल लेता है और इस लिक्विड से पता करता है या अल्ट्रासाउंड करता है। क्या? अल्ट्रासाउंड करता है। और जब अल्ट्रासाउंड करता है तो जब दो गो बिंदी बिंदी दिखेगा, क्या दिखेगा? दो गो बिंदी बिंदी, इसका मतलब दो टेस्टिस जब उसे नजर आती है अल्ट्रासाउंड में, तब वो आइडेंटिफाई कर लेता है कि वह लड़का है। और जब टेस्टिस नजर नहीं आएगा, टेस्टिस नजर नहीं आता है, तब पता चलता है कि यह लड़की है, that means girl है। तो कैसे पता चला? अल्ट्रासाउंड के माध्यम से, या लिक्विड से भी या अल्ट्रासाउंड के माध्यम से। जब देखता है इसको, अल्ट्रासाउंड लगाता है, क्या है क्या है, तो देखता है दो गो बिंदी बिंदी, तो वो दो बिंदी बिंदी क्या है? तो यही तो टेस्टिस है। इसी टेस्टिस तो उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि यह बेबी लड़का है। तो इस तरह लड़कों का पता चलता है। अब बात रही, ये हो गया कि बच्चे का निर्माण हो गया, और ये जो गर्भ में होता है कितना दिन होता है तो सबको पता होगा, नाइन मंथ होता है। जनरली सेवन मंथ में भी कई लोगों का हो जाता है, वो एक्सेप्शन है एक तरह का, लेकिन जनरली यदि देखा जाए तो नाइन मंथ का होता है बेबी यहाँ पलता है। अब बात रही कि ऐसे प्रॉब्लम है कि यदि वह फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, यदि उसका निषेचन नहीं हुआ, तब क्या होगा? क्या बेबी का निर्माण बनेगा, होगा या नहीं होगा? तो उसको हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ते हैं। <laughs> अब दूसरा टॉपिक, दूसरा टॉपिक क्या है? तो दूसरा टॉपिक मेंस्ट्रुएशन पढ़ेंगे, संक्षिप्त में पढ़ेंगे मेंस्ट्रुएशन कैसे होता है। तब देखो इधर से स्पर्म जा रहा है, क्या जा रहा है? स्पर्म जाता है वेजाइना, सर्विक्स, uterus से होते हुए Fallopian ट्यूब में। लेकिन कभी काल क्या होता है कि जो कुंवारी लड़कियां होती हैं, अनमेरिड लड़कियां होती हैं, या कभी-कभी जिसको बच्चे की ज़रूरत नहीं होती है, उसमें क्या होता है कि उसमें कैसे बेबी नहीं रुकता है, कैसे नहीं होता है, तो वो समझते हैं। क्या होता है कि यह जो अभूल है, ओवरी, ये क्या है? ये ओवरी है, ओवरी, यह ओवरी जो है सो एक मंथ में एक एग को यह डेवलप करती है। कौन? ये ओवरी एक मंथ में एक ही एग को डेवलप करती है। और ओवरी जो मेल में हो, फीमेल में, मेल नहीं फीमेल में दो ओवरी पाया जाता है, एक ए साइड एक ये साइड, दोनों साइड। यानी इधर भी ओवरी इधर भी ओवरी, हम देख रहे हैं फिगर में, देख रहे हैं ना, तो यहाँ भी ओवरी पाया जाता है, इसको भी ओवरी कहते हैं। तो एक मंथ क्या होता है, इधर एक ओवरी का डेवलप होता है और दूसरा मंथ क्या होता है, इधर ओवरी का डेवलप होता है।
और एक ओवरी निकल करके जब पूरा डेवलप हो जाता है तो ये निकल करके यहाँ पार्क चला जाता है। कहाँ? पार्क, जिसको हम लोग फैलोपियन ट्यूब नाम दिए थे। इसका एक और नाम है ओविडक्ट। क्या नाम है? ओविडक्ट। तो यहाँ चला जाता है पार्क में। और यह जो प्रेमिका है, ये ओव्यूल जो है, ओव्यूल, ये प्रेमिका यहाँ निकल के चल जाता है। और जब यह किसका वेट कर रही होती है, यह तो अपने प्रेमी का वेट कर रही होती है कि प्रेमी आ जाए, प्रेमी आ जाए, हम लोग मिलन करेंगे। जब प्रेमी नहीं मिलती है इसको, किसको, इस ओव्यूल को जब प्रेमी नहीं मिलती है तो प्रत्येक मंथ क्या होता है कि ये जो स्पर्म यहाँ ओव्यूल जो बना, ये ओव्यूल खराब हो जाता है। क्या हो जाता है? तो खराब हो जाता है। और जब खराब हो जाता है, जब खराब हो जाता है तो ये इस अब ये जो ओव्यूल बना, ये कहाँ से? फैलोपियन ट्यूब से, uterus से होते हुए, सर्विक्स से होते हुए वेजाइना के रास्ते निकल जाता है। खराब ओव्यूल वेजाइना के रास्ते निकल जाता है। और ये जो ओव्यूल निकलेगा तो एट फर्स्ट लड़कियों में या फीमेल में जो निकलता है वो वाइट लिक्विड होता है। तो वाइट लिक्विड वही होता है कि ये जो ओव्यूल खराब हुआ, ओव्यूल हमेशा वाइट होता है और ये जो निकलता है ये वाइट ही होता है और वाइट निकलेगा एट फर्स्ट। और प्रत्येक मंथ, प्रत्येक मंथ ये जो uterus है अपने चारों ओर uterus जो है ये अपने ऊपर एक मोटी लेयर चढ़ा देता है। क्या? एक मोटी लेयर। क्यों? तो यह प्रत्येक मंथ बेबी का तैयारी करता है कि जायगोट मिलेगा तो हम उसका प्रोटेक्शन करेंगे, बेबी मिलेगा, जायगोट मिलेगा तो हम उसको अच्छा से मोटी दीवार बना लेंगे ताकि हमें अंदर कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन इसको जायगोट मिला ही नहीं। ये जो मोटी लेयर है इसको जायगोट मिला, ये जो रेड कलर का दिख रहा है मोटी लेयर, इसको जायगोट नहीं मिलता है। और जब जायगोट नहीं मिलता है तो धीरे धीरे ये टुकड़ टुकड़ के टूट टूट कर बाहर निकलने लगता है। जो ही यह जिस तरह यह टूटता है उस तरह कई फीमेल में या कई वोमेन में, जो फीमेल है, लड़कियां या महिला, उसमें पेन भी होता है, दर्द भी होता है। अब कैसा दर्द होता है तो पता नहीं। तो एक क्या होता है कि धीरे धीरे टूट टूट कर बाहर निकलता है। और जब इसकी दीवार टूटती है तो इसका कलर रेड रेड सा होता है। कैसा? तो रेड रेड सा, इस तरह से मेंस्ट्रुएशन हो जाता है, यानी बाहर जो वेस्ट मटेरियल है वो बाहर निकलता है। और यह जो प्रोसेस चलता है वन से टू से एट डेज चलता है। कितना? टू से एट डेज, दो से आठ दिनों तक ऐसा कष्ट एक बार नहीं प्रत्येक महीना लड़कियों को सहना पड़ता है। देखो कितना दर्द है।
कितना दर्द है उस महिलाओं में, उस औरतों में, उस लड़कियों में, कितना दर्द सहती है। एक बार नहीं, प्रत्येक महीना, बारह महीना वह ऐसा दर्द पेन सहती है, और एक दिन नहीं, एक से आठ आठ दिन तक। तो एक बार इधर से हुआ, दूसरा बार क्या होता है, दूसरा मंथ में इधर ओव्यूल का डेवलप होता है, किधर इधर, एक मंथ इधर ओव्यूल का डेवलप हुआ तो दूसरा मंथ इधर ओव्यूल का डेवलप होता है। यहाँ भी वही प्रोसेस होगा, जब ये डेवलप हो जाएगा तो ये अपने प्रेमी का इंतजार कर रही होगी, लेकिन जब इसको स्पर्म नहीं मिलेगा, इसको स्पर्म नहीं मिलेगा तो ये क्या करेगा, क्या करेगा, फिर पुनः यही रास्ते से यह बाहर निकल जाएगा। और वही प्रोसेस से पहले वाइट आएगा, उसके बाद धीरे धीरे दीवार टूटेगा, जो उसकी uterus के चारों ओर जो दीवार है वो दीवार टूटेगा और टूट टूट कर बाहर निकल जाएगा, जिसको हम लोग मेंस्ट्रुएशन साइकिल कहते हैं। होता है ना मेंस्ट्रुएशन साइकिल। तो यही प्रोसेस महिलाओं में मेंस्ट्रुएशन साइकिल होता है। और जब इसको मिल जाएगा तो क्यों होगा, रुक जाएगा। इसको प्रेमी मिल जाएगा तो ऐसा प्रॉब्लम नहीं होगा। प्रेमी जब मिल जाएगा इसको तो ये जायगोट बना लेगा, और जायगोट जब बना लेगा तो uterus में स्थापित हो जाएगा, तो इसको टूटने की कोई जरूरत ही नहीं है। है टूटने की जरूरत तो फ्लो होगा नहीं होगा। तो जब किसी का पीरियड रुक जाता है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल रुक जाता है, तो समझो कि वो कुछ खुशखबरी देने वाली है, यानी वह प्रेग्नेंट हो चुकी है, समझे। तो ये हो गया मेंस्ट्रुएशन का। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे कि फीमेल में ऐसा कौन सा प्रॉब्लम होता है, पुरुषों में ऐसा कौन सा प्रॉब्लम होता है जिसकी वजह से वह बेबी को बर्थ करने के लिए एबल नहीं होता है, वह बेबी को बर्थ करने के लिए एबल नहीं होता है, वह जायगोट बनाने के लिए एबल नहीं होता है। ऐसा कौन सा प्रॉब्लम होता है? तो मेल में भी दो प्रॉब्लम मुख्य रूप से होता है, वह कौन होता है देखो, किसी किसी मेल में, किसमें, तो किसी किसी मेल में जो स्पर्म पाया जाता है, ये स्पर्म है, और स्पर्म के पीछे क्या होता है, ये टेल होता है। देखो स्पर्म, स्पर्म है ना, तो उस स्पर्म के पीछे टेल है, टेल पूछ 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 है ना। तो किसी किसी मेल में क्या होता है कि ऊपर माउथ होता है लेकिन नीचे टेल ही नहीं होता है किसी मेल के स्पर्म में, और इस मेल, इस टेल में ही माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है जिससे यह एनर्जी लेता है। क्या लेता है? एनर्जी। और यही एनर्जी जो ही यह मूवमेंट करता है इसको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। जब जब ये टेल नहीं रहेगा तो इस स्पर्म को आगे बढ़ने ही नहीं देगा, यानी बढ़ ही नहीं पाएगा यह स्पर्म आगे।
तो यही होता है कोपुलेशन के दौरान जब स्पर्म इसमें इंटर करता है वेजाइना के रास्ते, तब यह मूवमेंट नहीं कर पाता है, मूवमेंट नहीं कर पाता है और ये स्पर्म फैलोपियन ट्यूब तक नहीं पहुंच पाता है, अपनी प्रेमिका से जाकर के नहीं मिल पाता है वह प्रेमी। जब अपने प्रेमिका से जाकर के वह प्रेमी नहीं मिल पाएगा तो क्या बेबी बनेगा? जायगोट बनेगा? जायगोट नहीं बनेगा। और जब जायगोट नहीं बनेगा तो क्या एम्ब्रियो का डेवलप होगा? एम्ब्रियो का डेवलप नहीं होगा। और एम्ब्रियो का डेवलप नहीं होगा तो बेबी बनेगा? बेबी का बर्थ होगा? नहीं होगा। तो पहला रीजन जो पुरुषों में होता है यही कि किसी किसी स्पर्म में ये टेल ही नहीं पाया जाता है। अब किस कौन से पुरुष में ऐसा, तो इसको जानने के लिए डॉक्टर से कांटेक्ट करना पड़ेगा। हम लोग डॉक्टर थोड़े ना हैं, तो डॉक्टर से मिलना पड़ेगा कि किसके फीमेल, किसके मेल, कौन से मेल में, कौन से मेल में स्पर्म के टेल नहीं है, कौन कौन से पुरुषों में टेल नहीं होता है। तो जिसके पास नहीं होगा वो बेबी को बर्थ देने के लिए एबल नहीं होगा। तो ये पहला रीजन। दूसरा रीजन, दूसरा रीजन क्या है देखिए, दूसरा रीजन है कि कोपुलेशन के दौरान स्पर्म का फ्लो होता है पुरुषों से। स्पर्म का फ्लो होता है तो सेवन एम एल, कितना? सेवन एम एल स्पर्म की जरूरत पड़ती है इसको इस uterus में जाने के लिए। कितना? सेवन, सेवन एम एल। जब इससे कम स्पर्म होगा, जब इससे कम स्पर्म होगा तब भी फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। क्या होगा? फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। अब आप ही समझिए कि इसमें तो बहुत सारे करोड़ों में स्पर्म इंटर करता है, लेकिन मात्र हंड्रेड परसेंट स्पर्म जो इंटर करता है उसमें से मात्र थर्टी परसेंट जो स्पर्म है उस फैलोपियन ट्यूब तक पहुंच पाता है। अब सब बाकी कहाँ गया? तो बाकी देखिए बहुत सारा स्पर्म जो है यहीं आकर के मर गया। क्या हो गया? मर गया, नहीं चल पा रहा, उसको एनर्जी ही नहीं मिला, आकर के मर गया, मर गया। और कुछ स्पर्म जो है यहाँ तक गया, किसी तरह यहाँ तक गया, लेकिन पता चला कि अबर जो एग निकल, अबर जो अभम निकल रहा है वो अभम का डायरेक्शन इधर है। कुछ स्पर्म तो इधर भाग गया, जिधर रास्ता मिलेगा उधर तो जाएगा ही भाई, जाएगा ना। तो कुछ स्पर्म जो है सो इधर चला गया और इधर चला गया तो फिजूल का चला गया, क्योंकि इधर तो अभम है ही नहीं है, उसकी प्रेमिका यहाँ है ही नहीं है, उसकी प्रेमिका जो है सो यहाँ वेट कर रही होती है। तो कुछ स्पर्म यहाँ जाकर के फिजूल में बर्बाद हो जाता है और कुछ स्पर्म जो है सो इस अभी फैलोपियन ट्यूब तक पहुंचता है। कहाँ? यहाँ तक पहुंचता है।
यहाँ तक पहुंचता है कुछ ही स्पर्म और यहीं पर जायगोट बनता है। लेकिन जब पुरुषों में स्पर्म का स्पर्म जो है सेवन एम एल से कम यदि होगा, उसका सेक्रेशन सेवन एम एल से यदि कम होगा तो यहाँ तक फैलोपियन ट्यूब तक नहीं पहुंच पाता है। और जब फैलोपियन ट्यूब तक नहीं पहुंचेगा, अपनी प्रेमिका से नहीं मिल पाएगा वह प्रेमी, तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। और फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो जायगोट नहीं बनेगा, और जायगोट नहीं बनेगा तो क्या बेबी बर्थ होगा? नहीं ना होगा। तो दो रीजन पुरुषों में सबसे बड़ा रीजन पाया जाता है। सिर्फ महिलाओं में ही रीजन नहीं होता है। किसी बेबी को बर्थ ना दे, दे पाना सिर्फ महिलाओं का ही प्रॉब्लम नहीं है, पुरुषों का भी प्रॉब्लम है। वो कैसे हम समझ गए। अब महिलाओं में क्या प्रॉब्लम होता है वो भी हम समझते हैं कि महिलाओं में क्या प्रॉब्लम होता है। तो देखो महिलाओं में क्या प्रॉब्लम होता है। ये क्या है? ये ओवरी है, ओवरी है, है ना। कभी-कभी क्या होता है, इस ओवरी का डेवलप नहीं हो पाता है, इस ओवरी में ओव्यूल का डेवलप नहीं हो पाता है, कुछ भी नहीं हो पाता है, ओव्यूल बनता ही नहीं है। और जब इसमें ओव्यूल नहीं बनता है, किसमें? इसमें, तो ओव्यूल नहीं बनेगा तो ये का जाएगा यहाँ, खाक कुछ जाएगा यहाँ फैलोपियन ट्यूब में। जब बनबे नहीं किया, यहाँ, यहाँ खाना पकबे नहीं किया तो खाएगा क्या? पानी थोड़े ना पिएगा, कुछ तो खाना वाला चाहिए, तो खाएगा क्या? तो वही होता है महिलाओं में, कभी-कभी इस ओवरी में ओव्यूल का डेवलप ही नहीं होता है। और जब ओव्यूल का डेवलप नहीं होगा तो यह जो स्पर्म के साथ नहीं मिल पाएगा, फैलोपियन ट्यूब में यह नहीं पहुंच पाता है। कौन? ओव्यूल। और जब फैलोपियन ट्यूब में नहीं पहुंच पाता है तो स्पर्म यहाँ आकर के वेट कर रहा होता है उसका प्रेमी, लेकिन वो भी समझो कि मात्र 20 मिनट तक, कितना? मात्र 20 मिनट तक ही यह जीवित रह पाएगा वह यह स्पर्म। उसका जीवन काल ही 20 मिनट होता है। 20 मिनट के बाद यह अपने राम नाम सत्य है हो जाता है और फिर यह खत्म हो जाता है। तो पहला रीजन लड़कियों में ओव्यूल का नहीं बन पाना, ओवरी में ओव्यूल का नहीं बन पाना। दूसरा रीजन, दूसरा रीजन क्या है देखो, दूसरा रीजन है कि इसमें ओव्यूल डेवलप होता है, ओव्यूल बनता है, इसमें जो है सो ओव्यूल बनता है, लेकिन ओव्यूल बड़ी कम बनता है, बहुत कम। और जब ओव्यूल कम बनेगा तो जिस तरह पुरुषों में स्पर्म सात एम एल की जरूरत होती थी, तो महिलाओं में भी तो ज़्यादा संख्या की जरूरत होनी चाहिए। तो यदि यह डेवलप नहीं हो पाएगा तो ये यहाँ से यहाँ तक नहीं जा पाती है, यह और ओव्यूल जो है सो यहाँ से यहाँ तक नहीं जा पाती है। और जब यहाँ से यहाँ नहीं जा पाएगी, ओव्यूल का कम डेवलप होने से यहाँ पर नहीं जा पाएगी, तो तब भी क्या होगा? फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाएगा। और जब फर्टिलाइजेशन को हिंदी में निषेचन कहते हैं, और निषेचन नहीं हो पाएगा, जायगोट नहीं बनेगा, बेबी नहीं होगा। होगा बेबी नहीं होगा। फिर डॉक्टर के पास दौड़ते रहो, फिर डॉक्टर एडवाइस देता है, कुछ मेडिसिन वगैरह देता है, तो जरूर डॉक्टर के पास एडवाइस लेना चाहिए। दो रीजन। तीसरा रीजन क्या है देखो, तीसरा रीजन क्या है कि कभी-कभी लड़कियों में, किसमें, महिलाओं में, लड़कियों में, ये जो फैलोपियन ट्यूब जो है, ये फैलोपियन ट्यूब जो ये नली दिख रही है, देखो फिगर भी देख लो फैलोपियन ट्यूब का। तो ये जो फैलोपियन ट्यूब है, किसी किसी लड़की में, किसी किसी महिलाओं में ये फैलोपियन ट्यूब बहुत सक्रिय होती है, पतली होती है, बहुत पतली होती है। और ये पतली होती है जिसकी वजह से ओव्यूल यहाँ पर नहीं पहुंच पाती है। कौन? ओव्यूल। और जब ओव्यूल यहाँ से यहाँ नहीं पहुंच पाएगी, क्यों? इस फैलोपियन ट्यूब के पतला होने से। जब फैलोपियन ट्यूब पतला होगा तो ओव्यूल यहाँ पर नहीं पहुंच पाती है, और ओव्यूल नहीं पहुंच पाती है तो बेचारा स्पर्म, उसका प्रेमी जो इंतजार कर रहा होता है, उसका राम नाम सत्य हो जाएगा, राम नाम सत्य हो जाएगा और वह खत्म हो जाएगा और उसका भी जायगोट नहीं बन पाएगा। और इन सभी महिलाओं का बेबी नहीं हो पाता है, बेबी नहीं हो पाता है। तो महिलाओं का भी रीजन देख लिए, पुरुषों का भी रीजन देख लिए, क्या क्या रीजन होता है जिसकी वजह से बेबी नहीं पहुंच पाता है, बेबी नहीं बन हो पाता है। तो ऐसी यदि कंडीशन आती है तो डॉक्टर के पास जरूर कांटेक्ट करना चाहिए, डॉक्टर के पास जरूर कांटेक्ट करना चाहिए। तो ये हो गया हमारा टॉपिक क्लियर। अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं क्या है। नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट टॉपिक क्या है? तो रिप्रोडक्टिव हेल्थ। क्या है? Reproductive health, reproductive health. अब रिप्रोडक्टिव हेल्थ में क्या होता है? रिप्रोडक्टिव हेल्थ हमारा चैप्टर का टॉपिक भी है रिप्रोडक्टिव हेल्थ। कभी-कभी लड़कियां जो है सो किसी अननोन पर्सन के साथ रिलेशन, सेक्सुअल कांटेक्ट करती है, रिलेशन में आती है, लेकिन किसी भी पर्सन के साथ जब लड़कियां सेक्सुअल कांटेक्ट में आती है तो उसमें कभी-कभी माइंड डिप्रेशन हो जाता है। वह बहुत ज़्यादा थिंक करने लगती है, सोचने लगती है कि क्या होगा, कहीं प्रेगनेंसी ना हो जाए, कहीं प्रेग्नेंट ना हो जाऊं मैं, बहुत सोचने लगती है, थिंक करने लगती है। तो जब लड़कियां किसी दूसरे पर्सन से या किसी भी से वह रेडी नहीं होती है, सेक्सुअल कांटेक्ट के लिए वह रेडी नहीं होती है, तो उस कंडीशन में लड़कियों में डिजीज हो जाता है, बीमारी हो जाता है। उस कंडीशन में भी लड़कियों में प्रॉब्लम होती है और बीमारी होता है जब लड़कियां रेडी नहीं होती है तो।
दूसरा है कि लड़कियों में बैक्टीरिया और वायरस से भी, किससे? बैक्टीरिया और वायरस, इस बैक्टीरिया और वायरस से भी उसमें प्रॉब्लम होता है। वो कैसे होता है बैक्टीरिया और वायरस से समझेंगे। तो बैक्टीरिया से जो बीमारी होता है, बैक्टीरिया से जो बीमारी होता है उसको गोनोरिया कहते हैं। बैक्टीरियल बीमारी क्या है? गोनोरिया। गोनोरिया और सिफिलिस। बैक्टीरिया से दो बीमारी होती है, गोनोरिया और सिफिलिस। ये कैसा बीमारी है? ये जो बीमारी होता है वो बैक्टीरिया से बीमारी होता है। किसमें? लड़कियों में, बैक्टीरिया से। अब ये कैसे होता है? तो ये बीमारी योनि में होता है, वेजाइना में होता है। गोनोरिया के अंतर्गत क्या करता है? बैक्टीरिया उस योनि में, उस वेजाइना में इंटर करता है और उस वेजाइना में धीरे धीरे घाव हो जाता है। क्या हो जाता है? घाव हो जाता है। और घाव जब हो जाता है तो उस महिला, उस औरत के वेजाइना में बहुत पेन होने लगता है, दर्द होने लगता है गोनोरिया की वजह से। यदि ऐसा बीमारी होता है तो उसे इलाज जरूर करवाना चाहिए। और दूसरा है सिफिलिस। ये बीमारी क्या है? तो गोनोरिया की तरह ही ये बैक्टीरिया से होता है। ये बीमारी में क्या होता है कि वेजाइना में घाव हो जाता है और यदि सिफिलिस हो जाता है किसी को, तब क्या होता है कि वेजाइना धीरे धीरे सड़ जाता है और सड़ करके धीरे धीरे वो मांस के टुकड़ों में गिरने लगता है। बहुत खतरनाक बीमारी है सिफिलिस। अब ये सब बीमारी होता कैसे है, किसकी वजह से होता है ये बीमारी? तो अधिक पर्सन से, एक से अधिक पर्सन से, कभी-कभी ज़्यादा पर्सन से, ज़्यादा पुरुषों से सेक्सुअल कांटेक्ट करने पर गोनोरिया और सिफिलिस होता है। हो ना हो कि उसमें कोई बीमारी है, गोनोरिया और सिफिलिस का बीमारी उसमें भी हो, किसमें? पुरुषों में पहले से हो, तब उस एक से अधिक पर्सन से यदि सेक्सुअल कांटेक्ट करता है तो गोनोरिया और सिफिलिस बीमारी होता है। सिफिलिस बीमारी ज़्यादातर उन औरतों में होता है, भारत में भी कभी रेयर केस में बहुत अक-, एक दो चार को देखने को मिलता है। यह जब कोई फॉरेन कंट्री के पुरुषों से कोई महिला कांटेक्ट करती है, सेक्सुअल कांटेक्ट, जिसके अंतर्गत वैसा बीमारी है, तो उसकी वजह से भी सिफिलिस हो जाता है। तो ये हुआ गोनोरिया और सिफिलिस। ये जो बीमारी होता है वो बैक्टीरियल बीमारी है। लेकिन वायरस से कौन सा बीमारी होता है? तो वायरस से भी बा-, बीमारी होता है।
वायरस से जो बीमारी होता है वो एच आई वी वायरस हो गया, जिसको हम लोग एड्स कहते हैं। क्या कहते हैं? एड्स। जब कोई एक महिला दूसरे पुरुष से सेक्सुअल कांटेक्ट में आती है तो सेक्सुअल कांटेक्ट में आने से क्या होता है? ब्लड का मेल होता है। और पुरुषों में यदि एच आई वी वायरस पहले से अवेलेबल हो, पहले से अवेलेबल हो और वह एच आई वी वायरस यदि वो पुरुषों से उस महिलाओं के योनि में चल जाता है और वह ब्लड के कांटेक्ट में मिल जाता है, तो फिर महिलाओं में भी एड्स हो जाती है। क्या हो जाती है? एड्स हो जाती है। तो इस तरह की कई सारा बीमारियां होती है। तो इसे कैसे बचें, इन सभी बीमारियों से कैसे बचें? हम क्यों जानेंगे, मान लीजिए किसी औरत के हस्बैंड में भी ऐसा बीमारी हो तो कैसे बचें? इसका बचने का कोई तो उपाय होना चाहिए। तो इसका भी बचने का उपाय है, जब कोई लड़कियां या कोई औरत महिला किसी से सेक्सुअल कांटेक्ट करती है और उसे बेबी नहीं चाहिए तो उस टाइम पुरुषों का जो पेनिस होता है कंडोम का इस्तेमाल करना चाहिए। किसका? तो कंडोम का इस्तेमाल करना चाहिए। कंडोम एक गुब्बारे जैसा संरचना होता है, देखिए कंडोम। इस कंडोम का इस्तेमाल करने से क्या होता है कि जो मेल से स्पर्म निकलता है, मेल से जो स्पर्म निकलता है, ये कंडोम उसको रोक लेता है, स्पर्म को नहीं आने देता है, उसको भेजाना तक नहीं जाने देता है और उसको वहीं रोक लेता है। तो जितने भी ब्लड जो है, जो भी है इन्फेक्शंस, जो वायरस है, वो कंडोम में ही रह जाएगा, उसको बाहर जाने ही नहीं देगा। तो क्या वह महिला इस बीमारी से सफल होगी? नहीं होगी। तो पहला रीजन, लड़कियों का जो सेक्सुअल कांटेक्ट के दौरान कंडोम का इस्तेमाल करना चाहिए। तो इससे हमारे बीमारी से, जो महिलाओं में जो बीमारी होती है, उससे रोका जा सकता है। अब दूसरी रीज़न क्या है, कैसे रोक सकते हैं, तो ये हो गया। अब कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी क्या होता है कि महिलाओं को बेबी चाहिए ही नहीं। मेरा नेक्स्ट टॉपिक है कि महिलाओं को बेबी चाहिए ही नहीं, उसकी शादी हो जाती है, कोई महिला पाँच साल की प्लानिंग कर लेता है, five year, six year, seven year की प्लानिंग कर लेता है कि तब तक हमको बेबी चाहिए ही नहीं। तब वैसा क्या होगा, कैसे वैसा पॉसिबल हो सकता है कि बेबी नहीं चाहिए? जब कोई महिला और पुरुष एक साथ रहेगा फाइव से सिक्स ईयर तक शादी के बाद, तो ऐसा पॉसिबल है कि वह बिना सेक्सुअल कांटेक्ट के वह रह जाए? पॉसिबल है? नहीं है। तो वह सेक्सुअल कांटेक्ट करता है, बट वह बेबी को, वह प्रेग्नेंट होने से कैसे बचती है, क्या करना चाहिए? तो पहला उपाय है, इससे बचने के लिए ढेर सारा उपाय है, उसमें से पहला उपाय है कि पुरुषों को कंडोम इस्तेमाल करना चाहिए। किसका? तो कंडोम इस्तेमाल करना चाहिए। जब कंडोम इस्तेमाल होता है तो स्पर्म का सेक्रेशन नहीं हो पाता है, स्पर्म भेजाना तक नहीं पहुंच पाता है, और वेजाइना तक स्पर्म जब जैबे नहीं करेगा तो क्या फर्टिलाइजेशन होगा? फर्टिलाइजेशन नहीं होता है। तो पहला वजह है कि कंडोम का इस्तेमाल करो यदि बेबी नहीं चाहिए तो। दूसरा क्या है? दूसरा है कि बहुत सारे मेडिसिन भी आता है, कई सारा मेडिसिन आता है, उनमें से एक फेमस मेडिसिन है पिल्स। आई पिल्स क्या है? पिल्स। कौन सा मेडिसिन? तो पिल्स फेमस है। जब किसी को बेबी नहीं चाहिए तो सेक्सुअल कांटेक्ट से पहले इस पिल्स मेडिसिन को खा लेती है, यानी खा लेना चाहिए। जब इस मेडिसिन को वह ले लेती है तो वह क्या होता है, ये पिल्स को लेने से जो उसके अंदर से जो ओवरी का निर्माण हो रहा है, जो ओवम का डेवलप हो रहा है, ये <coughs> ये पिल्स दवा क्या करता है, इस ओवम को मार देता है। क्या करता है? मार देता है, इसको खराब कर देता है। और जब खराब कर देता है तो जब इधर से स्पर्म जाएगा तो इसको स्पर्म में ओवम मिलेगा ही नहीं। तो ओवम जब नहीं मिलेगा तो क्या जायगोट बन पाएगा? जायगोट नहीं बन पाएगा। इस वजह से क्या होगा, वो फिर से प्रेग्नेंट नहीं होगी। लेकिन ध्यान दें कि यह जो है सो हानिकारक भी हो सकता है। पिल्स मेडिसिन, मेडिसिन महिलाओं के लिए हानिकारक भी हो सकता है। यदि इसका ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए तो धीरे धीरे ओवरी में ओवम बनता ही नहीं है, और जब ओवम बनेगा ही नहीं तो वह हमेशा के लिए माँ बनने की सपना खो जाएगी, माँ बनने की सपना खो देगी। इसलिए इसका इस्तेमाल बहुत सोच समझ कर करना चाहिए। यदि कोई महिला मेडिसिन का इस्तेमाल करती है तो उसको बहुत सोच समझ के इस्तेमाल करना चाहिए। तीसरा क्या है देखिए, तीसरा कॉपर टी। कॉपर टी एक कॉपर टी संरचना आता है। कॉपर टी, यह टी टी है, यही टी जैसा, टी के टाइप का ही एक संरचना होता है, ये एक इंस्ट्रूमेंट होता है, एक, एक ऐसा पदार्थ होता है जो बेबी के प्रोटेक्शन में हमें सहायता करता है। अब वो कैसा क्या होता है ये, तो कॉपर टी जो होता है, देखिए कॉपर टी का फिगर, ये है कॉपर टी। इस कॉपर टी को क्या किया जाता है, इस uterus और सर्विक्स के जो मेन गेट होता है, मेन दरवाजा जो होता है, उसी मेन दरवाजा पर इस कॉपर टी को लगा दिया जाता है। देखिए किस तरह लगाया गया है, लगाया गया ना। और जब इसको लगा दिया जाता है, इस कॉपर टी को मेन दरवाजा पर जब लगा दिया जाता है, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ, यहाँ सर्विक्स पर नहीं, यहाँ uterus में लगाया जाता है। और जब <coughs> uterus में इसको लगा दिया जाता है। तब क्या होता है, इधर से स्पर्म जाता है, किधर से, वेजाइना के रास्ते कॉपुलेशन के माध्यम से स्पर्म जाता है, लेकिन यह जो कॉपर टी है जो उसमें लगल है कॉपर टी, वह कॉपर टी स्पर्म को आगे बढ़ने ही नहीं देता है, स्पर्म को आगे बढ़ने ही नहीं देता है। और जब उस स्पर्म को ओवम नहीं मिलेगा तो क्या जायगोट बनेगा? जायगोट नहीं बनता है। इस कंडीशन में भी प्रेग्नेंट नहीं होती है कोई महिला। यह भी जो है कॉपर टी, कॉपर टी का यदि इस्तेमाल कोई महिला करती है तो उसको इरिटेशन होने लगता है। कॉपर टी को uterus में लगाया जाता है डॉक्टर के माध्यम से। डॉक्टर क्या करता है, इस वेजाइना से, इस वेजाइना के रास्ते वहाँ uterus में उसको लगा देता है इस कॉपर टी को। देखिए इसी तरह। और जब कॉपर टी का इस्तेमाल हो जाता है और यहाँ स्थापित कर दिया जाता है तो महिलाओं में इरिटेशन होने लगती है, जलन होने लगता है, महिलाओं में काफ़ी जलन होती है। तो ये भी बहुत, ये भी बहुत दिक्कत है, यानी ये भी हानिकारक ही है यदि देखा जाए तो। चौथा क्या होता है, कैसे हम प्रेगनेंसी को रोक सकते हैं? तो चौथा है यदि पुरुषों का वैस डिफरेंस, जो हम मेल reproductive system में पढ़ चुके हैं, यदि पुरुषों का वैस डिफरेंस ही तोड़ दिया जाए, काट दिया जाए, जैसे कि ये टेस्टिस है, ये क्या है, ये टेस्टिस है दो, और ये क्या है, वैस डिफरेंस, ये पेनिस हो गया और ये वैस डिफरेंस है। यदि पुरुषों, और पुरुषों में क्या होता है, इसी टेस्टिस में स्पर्म का निर्माण होता है। किसका? स्पर्म का इसी टेस्टिस में होता है ना। और यह स्पर्म इस वैस डिफरेंस से होते हुए कहाँ पर पहुंचता है, यहाँ पर पहुंचता है, वेजाइना होने से होते हुए तो यहाँ पर पहुंचता है। लेकिन स्पर्म का सेक्रेशन यहाँ हो रहा है, निर्माण यहाँ हो रहा है। जब भी इस वैस डिफरेंस को यहीं पर काट दिया जाए, क्या किया जाए, काट दिया जाए। जब इस वैस डिफरेंस को यहाँ पर काट देगा तो क्या ये स्पर्म यहाँ पहुंचेगा? पहुंचेगा, स्पर्म बनेगा जरूर, लेकिन वह यहीं पर गल के रह जाएगा, यहीं पर, और आगे नहीं बढ़ पाता है। और जब आगे नहीं बढ़ पाएगा तो यह यहाँ पर नहीं पहुंच पाएगा। इस वजह से भी प्रेगनेंसी रुक जाती है, नहीं हो पाती है। तो ये पुरुषों का, जिसको हिंदी में हम लोग नसबंदी कहते हैं, पुरुषों का नसबंदी, यह हुआ वैस डिफरेंस के काटने से। अब तीसरा और अब पांचवा रूल्स क्या है, पांचवा हम लोग क्या उपाय कर सकते हैं? तो पांचवा में हम लोग उपाय कर सकते हैं ऑपरेशन। ऑपरेशन, महिलाओं में ऑपरेशन होता है, सर्जरी। उसमें क्या किया जाता है, जो महिलाओं का ये Fallopian ट्यूब है, महिलाओं का जो पुरुषों का फीमेल का जो फैलोपियन ट्यूब होता है इसी को काट दिया जाता है। जाओ इसी इसमें भी इसको भी काट दिया जाता है, ये भी कट गया। जब भी इस फैलोपियन ट्यूब को काट दिया जाता है तो क्या यहाँ से कोई ओवम निकलेगा तो यहाँ इस रास्ते से इधर जा पाएगा? ओवम निकल के इस रास्ते से यहाँ जा पाएगा? नहीं जा पाएगा। इधर से भी ओवम निकलेगा, इस ओवरी से, यहाँ से भी ओवम निकलेगा, लेकिन यहाँ तो इसका रास्ते में काटल है, बिल्ली यहाँ काट दिया या करके डॉक्टर वहाँ चाकू से काट दिया है। जब यहाँ काट जाएगा तो यहाँ से निकल के जा पाएगा? नहीं जा पाएगा। जब नहीं जा पाएगा तो स्पर्म यहाँ आकर के वेट तो करेगा पार्क में बैठ के, आ जाए मेरी प्रेमिका आ जाए, लेकिन नहीं जाएगी ये प्रेमिका। जाएगी कैसे? इसका मेन दरवाजा लग गया, इसको काट दिया गया है। और जब प्रेमिका नहीं जाएगी, स्पर्म ओवम नहीं जाएगी, तो क्या जायगोट बनेगा? दोनों में मिलन होगा? और जब दोनों में मिलन नहीं होगा तो जायगोट नहीं बनेगा, और जायगोट नहीं बनेगा तो बेबी का भी निर्माण नहीं होगा। बेबी जो बनता है एम्ब्रियो, एम्ब्रियो का भी डेवलप नहीं होगा। समझे? तो ये सारा मेथड है। इन सारे मेथड को हम लोग प्रेगनेंसी को रोकने के लिए अपनाते हैं। इसीलिए इन सभी मेथड को हम लोग एक नाम देते हैं जिसका नाम है कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड। क्या है? तो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड। इस मेथड के माध्यम से हम प्रेगनेंसी को, महिलाएं प्रेगनेंसी को रोक सकती है। ये सभी मेथड यदि अपनाते हैं तो। समझ में आ गया ये सब टॉपिक, कितना कितना सारा एक्टिविटीज हमारे बॉडी के अंदर होता है और हम लोगों को पता नहीं होता है कि इतना सारा एक्टिविटीज होता है। वीडियो थोड़ा लंबी है लेकिन बहुत कुछ सीखने को मिलता है। रोंगटे खड़े हो जाएंगे यदि इस तरह की घटना से गुजरना, गुजरता है कोई महिला, तो समझो कितना कष्ट होता होगा, कितना प्रॉब्लम होती है। वैसे कोई बेबी बच्चा नहीं बन जाता है, उसके लिए वह कितना खून की धारा बहाई होती है, कितने ब्लड की धारा बहाई होती है, कितने उसने सेक्रीफाइस किया होता है, तब उसे एक बेबी का बर्थ होता है। समझो कितना प्रॉब्लम झेलती है वह महिला, तब जाकर के बेबी बनता है। तो ये आज का सेशन रहा। आज के सेशन को हम यहीं पर एंड करते हैं।
Thank you very much. और यदि आप लोगों को मेरी मेहनत, हम लोगों की मेहनत आप लोगों को पसंद आती होगी तो आप ही अपना रिप्लाई, आप अपना रिस्पॉन्स शेयर करके और सब्सक्राइब करके ज़रूर दीजिएगा। इससे क्या होता है कि हम लोगों का भी थोड़ा मनोबल बढ़ता है, हम लोग भी थोड़ा ज़्यादा मेहनत कर पाते हैं और आप लोगों को अच्छा से हम सजेस्ट समझा पाते हैं, गाइडलाइंस दे पाते हैं। इसलिए आप अपना रिस्पॉन्स शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट में ज़रूर दीजिए दें। तो इन्हीं के साथ आज का लेक्चर को हम समाप्त करते हैं। Thank you very much, bye bye.